बिहार में शिक्षकों के लिए एक अच्छी खबर है शिक्षा विभाग ने कांसलिंग डेट जारी कर दी है जिसमें छटे चरन के शिक्षक अब जल्दी कांसलिंग में बैठ पाएंगे आपको उतारे कि बिहार में टीचर बनने की रा में कई यूबा लिगतार सपने देख रहे थे और कई ना कई अब उनके सपने पूरे हो सकते हैं आप राजी के प्राइमरी और मिडल स्कूल में टीचर भरती के लिए छटे चरन के लास्ट स्टेज का डेट जारी कर दिया गया है छटे चरन के लिए 17 से 20 मार्च के बीच कांसलिंग शुरू की जाएगी इसके बाद चैनित अभरती को नियोकती पत्र 25 से लेकर 28 मार्च के बीच बाट दिये जाएगे ये खवायत उनके प्रमाण पत्रों के सत्यापन के बाद की जाएगी शिक्षक नियोजन 2019 से 20 के शिक्षक अभरतियों के लिए ये अंतिम मौका माना जाएगा आपको बता दे कि छटे चरन के लास्ट स्टेज में उन नियोजन इकाईयों में काउंसलिंग कराई जाएगी जहां अभी तक एक भी स्टेज की काउंसलिंग नहीं हुई इसके साथ ही कुछ नियोजन इकाईयों में दूसरे और तीसरे चक्री की काउंसलिंग की भी बात कई जा रही है इसको लेकर शिक्षा बिभाग के तरब से अधिसूचना जारी कर दी गई है पहले ये संभावना जताई जा रही थी कि छटे चरन जो बाकी रह गए उसको साथवी चरन में एक साथ बाहली कर ली जाएगी लेकिन अब बिभाग ने ये फैसला ले लिया है कि छटे चरन में जो बाकी शिक्षक अभ्यरती है उनकी काउंसलिंग पहले कराई जाए शिक्षब भाग की तरब से जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसके मताबिक नगर और प्रखंड नियोजन इकाई के लिए काउंसलिंग 17 मार्ज को होगी और इस दिन क्लास 6 से 8 तक के लिए ये काउंसलिंग की जाएगी इनी नियोजन इकाईयों में क्लास 1 से लेकर 5 तक के लिए काउंसलिंग 18 मार्ज को आयोजित की जाएगी ये दोनों काउंसलिंग जिला मुख्याले पर आयोजित की जाएगी जबकि पंचायत नियोजन इकाईयों के लिए क्लास 1 से 5 तक की काउंसलिंग 20 मार्ज को होगी य काउंसलिंग प्रकंड मुख्याले पर आयो जित की जानी है और इसके साथ ही जहां जहां काउंसलिंग की प्रक्रिया आप तक पूरी नहीं हो सकी 15 मार्च तक नियोजन इकाईयां मेधा सूची NIC के वेब पॉर्टल पर अपलोड करना होगा और इस मेधा सूची पर आपत्ती प्राप्त कर उसका निरागरन भी किया जाएका इसके बाद 15 मार्च तक अंति मेधा सूची जारी कर दी जाएगी शिक्षक नियोजन 2020 में नियुक्ति के लिए प्रतेक नियोजन निकाई के लिए ये अंतिम अफसर माना जाएका कर दो कर दो